फिल्म की शुरुआत 20 साल की एक महिला के रात में अकेले घूमने से होती है। जैसे ही वह शहर में घूमती है, हमें एक दीवार पर एक लापता महिला का पोस्टर लगा हुआ दिखाई देता है। जैसे ही महिला गली से होकर आगे बढ़ती है, एक आदमी उसके पीछे आता है और उससे पूछता है कि क्या उसने अपना बटुआ गिरा दिया है। महिला नहीं में जवाब देती है और तेजी से चलने की कोशिश करती है, लेकिन पुरुष उसके पीछे दौड़ता है और उसे पकड़ लेता है। महिला तब उससे लड़ने की कोशिश करती है क्योंकि वह उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वह बहुत मजबूत है। फिर कहीं से Lacey नाम की एक अन्य महिला उस आदमी पर हमला करती है और वह उसे भाग जाने के लिए कहती है। उसके बाद हम केवल उस आदमी की चीख सुनते हैं जब Lacey उसे बेरहमी से मार देती है। अगली सुबह जासूस चार्ली गॉडफ्रे थोड़ी देर से कार्यालय पहुंचे। मानव तस्करी मामले पर काम करते हुए उनकी नींद उड़ गई है और भले ही उसके पास ठोस संदिग्ध हों, वह वास्तव में किसी को गिरफ्तार नहीं कर पाया है। ऐसा लगता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसे लापता महिलाओं की परवाह है, क्योंकि बाकी सभी ने पहले ही हार मान ली है। चार्ली फिर से जल्दी काम छोड़ देता है और नेतृत्व का पालन करने के लिए एक फैक्ट्री जिले में जाता है। जैसे ही वह पार्किंग स्थल पर इंतजार कर रहा था, उसने अपने एक संदिग्ध टॉम को अपने पास से गुजरते हुए देखा। फिर वह देखता है कि टॉम एक इमारत में प्रवेश करता है और तस्वीरें लेना शुरू कर देता है। इस बीच Lacey इमारत के बगल वाली गली में सो रही है और उसकी दोस्त जो उसे जगाती है, वह उसे बताता है कि वह जिस आदमी की तलाश कर रही थी वह अभी-अभी इमारत में दाखिल हुआ है, इसलिए वह इमारत की ओर भागती है और दरवाजे का ताला तोड़कर उसमें प्रवेश करती है। इमारत के एक कमरे के अंदर टॉम एक मासूम कुत्ते के साथ रूसी रूलेट खेल रहा है। जेरी लाइव है, गेम को डार्क वेब पर स्ट्रीम कर रहा है और लोग इस पर दाव लगा रहे हैं। टॉम गेम खेलने से बहुत डरता है, लेकिन चूंकि यह बहुत सारे पैसे के लिए है, इसलिए वह पहला शॉट कुत्ते पर लेता है। कुछ नहीं होता, इसलिए आगे वह बंदूक अपने ऊपर रखता है और दूसरी गोली मारता है। फिर कुछ नहीं होता। फिर वह कुत्ते पर गोली चलाने के लिए अपनी बंदूक तानता है, लेकिन इससे पहले कि वह ऐसा कर पाता, Lacey पीछे से आती है और उस पर हमला कर देती है। टॉम उसके सिर पर गोली चलाता है, लेकिन वह उसे टाल देती है और वह उसकी आंखों में अपने हाथ डालकर और उसके मस्तिष्क तक पहुंचने तक अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसे मार देती है। आप देखिए, Lacey में अलौकिक क्षमताएं हैं। इतना ही नहीं, वह बेहद ताकतवर है और अपनी उंगलियों से लोगों को मार सकती है, लेकिन वह भी गोली लगने से नहीं मरती और उसके घाव बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। जेरी यह देखकर कि उसने टॉम को कैसे मार डाला, वापस आने के लिए भाग जाता है और जब वह ऐसा करता है, Lacey जेरी की उंगलियां काट देती है और दृश्य छोड़ देती है। चार्ली, जिसने उसे दरवाजा तोड़कर अंदर घुसते देखा है, उसे बाहर निकलते हुए देखता है, इसलिए वह बाहर जाते हुए उससे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वह उसे अनदेखा कर देती है और चली जाती है। फिर वह स्वयं इमारत में प्रवेश करता है और वह टॉम को अपने बॉस टेरेंस को Lacey के बारे में बताते हुए सुनता है। वह उनके जाने तक बाहर इंतजार करता है और देखता है कि उसने अपने लिए टॉम के साथ क्या किया। गली में वापस हम Lacey को टॉम की उंगलियां खाते हुए देखते हैं, जैसे कोई व्यक्ति चिप्स खाता है। वह देखती है कि एक छायादार आकृति उसे देख रही है, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र उस पर पड़ती है वह गायब हो जाती है। उस रात बाद में चार्ली अपने अपार्टमेंट में वापस आया और उसने जो देखा उसे समझने की कोशिश की। उसने देखा कि Lacey ने वुड को सिर पर गोली मारी थी, लेकिन वह ठीक लग रही थी। उसने यह भी देखा कि उसने टॉम के साथ क्या किया, लेकिन वह जानता है कि परिसर में कोई भी उस पर विश्वास नहीं करेगा, इसलिए वह इसे अपने तक ही सीमित रखता है। इस बीच टेरेंस अपनी बहन और अपराध साथी मेरेडिथ से मिलता है। वह उसे Lacey द्वारा टॉम को मारने की लाइव स्ट्रीम दिखाता है। टेरेंस सोचता है कि अगर वे Lacey को ढूंढ सकें तो वे उसे सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को बेच सकते हैं। मेरेडिथ वह है जो मुख्य रूप से मानव ट्रैकिंग व्यवसाय चलाती है ताकि वह Lacey के लिए खरीदार ढूंढ सके, लेकिन वह आश्वस्त नहीं है कि Lacey बंदूक की गोली के घाव से बच गई होगी, इसलिए वह टेरेंस को उन छह नई लड़कियों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए कहती है जिन्हें वह अभी लाई है। अगली सुबह चार्ली गली में जाता है और Lacey को पाता है। वह उससे कहता है कि वह सिर्फ बात करना चाहता है और वे चर्चा करने के लिए उसके पसंदीदा भोजनालय में जाते हैं। वह उससे पूछता है कि उसने टॉम की उंगलियां क्यों लीं और वह उससे कहती है क्योंकि वह उसे खाना चाहती थी। वह उसे बताती है कि उंगलियों को ले जाना आसान है और उसे अस्थि मज्जा का स्वाद भी पसंद है। चार्ली उसके उत्तरों से परेशान और भ्रमित है, लेकिन अपना प्रश्न जारी रखता है। वह उससे पूछता है कि उसने टॉम को क्यों मारा और वह उसे बताती है कि उसकी पहली पसंद वास्तव में बॉस टेरेस थी, लेकिन चूंकि टॉम एक कुत्ते को मारने वाला था, इसलिए उसे उसे खाना पड़ा। मानव तस्करी की जांच के लिए चार्ली के मुख्य संदिग्ध टेरेंस और उसकी बहन हैं, लेकिन वह अभी भी उन्हें इस कृत्य में नहीं पकड़ पाया है, इसलिए वह उसे अपने साथ काम करने के लिए कहता है। वह उसे अपने पास मौजूद एक खाली अपार्टमेंट में ले जाता है और उससे कहता है कि वह वहां रह सकती है और अब वह अपना खाना भी बचा सकेगी ताकि उसके खाने से पहले वह खराब न हो जाए। फिर वह उसे अपने सभी संदिग्धों की तस्वीरें देता है और उनसे उनके पीछे जाकर उन्हें मारने के लिए कहता है। चार्ली को विश्वास नहीं है कि वह इन अपराधियों को पकड़ने जा रहा है, इसलिए वह Lacey को उन्हें मारने के बदले में रहने के लिए एक जगह प्रदान करता है। Lacey सहमत हो जाती है और बाद में उस दिन वह एक संदिग्ध पॉल के अपार्टमेंट में जाती है। वह उसके दरवाजे पर दस्तक देता है और जैसे ही वह दरवाजा खोलता है, वह उस पर हमला करती है और उसका सिर काट देती है। फिर पॉल का दोस्त उस पर घात लगाकर हमला कर देता है और उस पर कई बार चाकू से वार किया जाता है, लेकिन इससे उसे कोई नुकसान नहीं होता है और वह उसे आसानी से मार भी देती है। फिर वह देखती है कि सूसी नाम की एक महिला को हथकड़ी लगी हुई है और वह नहीं जानती कि उसके साथ क्या करना है, इसलिए वह अपार्टमेंट छोड़ देती है और चार्ली को फोन करके स्थिति के बारे में बताती है। चार्ली ने उससे कहा कि वह महिला को छोड़ दे और घर वापस चले जाएं। Lacey फिर अपार्टमेंट में लौटती है और सूसी को पकड़ती है। सूसी Lacey से डरती है क्योंकि उसने उसे कई बार छुरा घोंपते हुए देखा है, लेकिन जब वह देखती है कि वह उस पर हमला नहीं कर रही है तो वह तुरंत बहुत मिलनसार हो जाती है और बहुत सारे सवाल पूछना शुरू कर देती है। Lacey उससे नाराज हो जाती है, इसलिए वह उसे चार्ली का संपर्क देती है और उसे चले जाने के लिए कहती है, लेकिन सूसी नहीं सुनती है और वह उसके पीछे पीछे भोजनालय तक जाती है और अपना प्रश्न जारी रखती है। वह उससे पूछती है कि क्या वह सुपर हीरो है, जिस पर Lacey जवाब देती है नहीं। सूसी फिर पूछती है कि Lacey को अपनी शक्तियां कब मिली और Lacey ने खुलासा किया कि वह सदियों से इसी तरह से है। इसका मतलब है कि वह व्यावहारिक रूप से अमर है, लेकिन वह यह भी बताती है कि उसकी पीठ में दो घाव हैं जो उसे याद नहीं हैं, लेकिन यह उसके अस्तित्व के बाद से ही है। रात के खाने के बाद सूसी Lacey के साथ उसके अपार्टमेंट में वापस चली जाती है क्योंकि उसके पास भी सोने के लिए जगह नहीं है। और जब सूसी बाथरूम में होती है, Lacey को शोर सुनाई देने लगता है और छायादार आदमी की आकृति फिर से प्रकट होती है और गायब हो जाती है। इससे Lacey घबरा जाती है और वह सूसी को तुरंत अपार्टमेंट छोड़ने का आदेश देती है। लेकिन जब वह स्नान करके वापस आती है तो वह सूसी को अपने सोफे पर सोती हुई पाती है। इस बीच चार्ली अपराध स्थल को साफ करने के लिए अपार्टमेंट में जाता है, लेकिन टेरेंस, जो पॉल से संपर्क करने की कोशिश कर रहा है, वह भी उसकी जांच करने आया है और वे एक दूसरे से मिलते हैं। चार्ली फिर अपनी बंदूक पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन टेरेंस उससे निपट लेता है और उसे मार गिराता है। फिर चार्ली को अपराधी के ठिकाने पर ले जाया जाता है और वह उठता है, एक कुर्सी से बंधा होता है। मेरेडिथ उसका स्वागत करता है और बेतरतीब ढंग से अपने सभी अपराधों को कबूल करना शुरू कर देता है। वह जानती है कि चार्ली एक जासूस है, इसलिए वह उससे कहती है कि यदि वह उनके पीछे आने का कारण उसकी बेटी है जो लगभग 20 साल पहले लापता हो गई थी, तो उसका उनके पीछे आना गलत है क्योंकि उन्होंने उसकी बेटी का अपहरण नहीं किया था। चार्ली ने तब खुलासा किया कि वह जानता है कि उसकी बेटी का अपहरण नहीं हुआ था और वह वास्तव में भाग गई थी और अब वह जानता है कि वह कहाँ रहती है, लेकिन वह उससे संपर्क करने से बहुत डरता है। वह उसे बताता है कि वह उनके पीछे इसलिए आ रहा है क्योंकि वे अन्य युवतियों का अपहरण करते हैं और उनके साथ भयावह चीजें करते हैं। मेरेडिथ यह देखकर कि वह उसके साथ कहीं नहीं जा रही है, टेरेंस को अंदर बुलाती है और कमरे से बाहर चली जाती है। इसके बाद टेरेंस अपनी यातना देने वाली सामग्री बाहर लाता है और चार्ली से पूछता है कि Lacey कहाँ है। अगली सुबह हम देखते हैं कि Lacey एक बुरा सपना देख रही है और उसके दिमाग में डरावनी आवाजें फुसफुसा रही हैं। फिर वह खून की भूख से नींद से जाग उठती है। वह देखती है कि सूसी उसके सामने सो रही है, इसलिए वह धीरे धीरे उसके पास आती है और उसकी गर्दन पकड़ लेती है। Lacey के आंतरिक राक्षस उसे सूसी को मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वह अपने आग्रह से लड़ती है और अपने अपार्टमेंट से बाहर भाग जाती है। लेकिन जमीन पर टेरेंस और उसका सहयोगी डैन उसका इंतजार कर रहे हैं। इसके बाद टेरेंस उस पर बेसबॉल बैट से वार करता है, लेकिन वह नीचे नहीं गिरती। फिर वह उससे उसे फिर से मारने के लिए कहती है, इसलिए वह ऐसा करता है। फिर वह उससे पूछती है कि क्या वह उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहा है, और जब वह हाँ में जवाब देता है तो वह शांति से उसके साथ आने की पेशकश करती है। इसके बाद टेरेंस उसकी ओर देखता है और बेसबॉल बैट से उसके सिर पर एक बार फिर वार करता है, जिससे वह बेहोश हो जाती है। फिर वह और डैन आश्चर्यजनक रूप से भारी Lacey को अपनी वैन में खींचते हैं और चले जाते हैं। सूसी ने अपार्टमेंट की खिड़की से यह सब देखा है, इसलिए वह चार्ली का संपर्क निकालती है और उसे कॉल करने की कोशिश करती है। उसे कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली, इसलिए वह फिर पुलिस स्टेशन में पूछने गई कि क्या वह वहाँ है। वह रिसेप्शनिस्ट और चार्ली जेनिस की करीबी दोस्त से बात करती है, लेकिन वह उसे बताती है कि उसने भी उसे नहीं देखा है। तब पुलिस कप्तान उसे बताता है कि चार्ली को काम पर नहीं आने के कारण निकाल दिया गया है और उसे परिसर छोड़ने के लिए कहता है। लेकिन उसके जाने से पहले जेनिस ने उसे अकेले में मिलने के लिए कहा और वे चार्ली के पुराने कार्यालय में मिले। सूसी जेनिस को बताती है कि उसकी दोस्त मुसीबत में है और उसे बताया गया था कि चार्ली उसकी मदद करेगा। फिर वह जेनिस को केस फाइल में वे तस्वीरें दिखाती है जो चार्ली ने Lacey को दी थीं और जेनिस तुरंत टेरेंस को पहचान लेती है। वह उसे बताती है कि चार्ली उसके पीछे जा रहा है और उसे फैक्ट्री जिले में पार्किंग स्थल का स्थान बताती है। इस बीच Lacey कई जंजीरों से बंधी हुई उठती है। टेरेंस ने उसकी ताकत देखी है, इसलिए वह कोई गलती नहीं करना चाहता। ऊपर मेरेडिथ संभावित खरीदारों के लिए एक पार्टी का आयोजन कर रही है और वह टेरेंस से सही समय आने पर Lacey को बाहर लाने के लिए कहती है। पार्टी शुरू होने तक टेरेंस Lacey पर प्रयोग करने के लिए उत्साहित है, इसलिए वह अपनी यातना देने वाली सामग्री बाहर लाता है और धीरे धीरे उसे यातना देना शुरू कर देता है। वह उस पर कई जगहों पर वार करता है और आनंद लेता है, जबकि वह दर्द से चिल्लाती है। सूसी इमारत में पहुंचती है, लेकिन वह देखती है कि वहां एक दरबान है जो केवल उन लोगों को पार्टी की सूची में शामिल होने दे रहा है। फिर वह दरबान के पास जाती है और उसे बताती है कि वह टेरेंस और मेरेडिथ की दोस्त है और उसे आश्चर्य हुआ कि यह काम करता है और उसे अंदर जाने दिया जाता है। जब वह उसके लिए हथियार खोजता है तो वह उसका की कार्ड चुरा लेती है और पार्टी के लिए ऊपर की ओर चली जाती है। अधिकांश खरीदार आ चुके हैं और वह उनके साथ घुल मिल गई है। फिर वह डैन को दूसरी ओर नीचे जाते हुए देखती है, इसलिए वह चुपचाप उसका पीछा करती है। वह उसे सीधे वहीं ले जाता है जहां चार्ली को रखा गया है, इसलिए वह तब तक इंतजार करती है जब तक वह वहां से चला नहीं जाता और चार्ली को बंधन से मुक्त नहीं कर देता। वह और चार्ली फिर उस कमरे में जाते हैं जहां Lacey को प्रताड़ित किया जा रहा था और सूसी दरवाजा खोलती है और Lacey का नाम पुकारती है। टेरेंस तब डैन को सूसी के पीछे जाते समय Lacey पर नजर रखने के लिए कहता है, लेकिन जैसे ही वह कमरे से बाहर निकलता है, चार्ली उस पर घात लगाकर हमला कर देता है और वह और सूसी उसे रोकने की कोशिश करते हैं। इस बीच Lacey देखती है कि उसके दोस्त खतरे में हैं, इसलिए वह अपनी जंजीरें तोड़ना शुरू कर देती है और अपने शरीर से सभी चाकू निकाल लेती है। डैन डरा हुआ भागने की कोशिश करता है, लेकिन वह उससे बच नहीं पाता और वह उसे मार देती है। फिर वह टेरेंस के पास जाती है और उसका सिर उसके शरीर से अलग कर देती है। फिर वे ऊपर पार्टी में जाते हैं और Lacey टेरेंस का सिर मेरेडिथ के पैरों पर फेंक देती है। पार्टी में दहशत फैल जाती है और मेरेडिथ के अंगरक्षक Lacey पर हमला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह आसानी से उन्हें बाहर निकाल लेती है और मेरेडिथ का पीछा करती है। मेरेडिथ इमारत की छत पर भागने में सफल हो जाती है, लेकिन Lacey उसका पीछा करती है और अब भागने के लिए कोई जगह नहीं है, इसलिए मेरेडिथ लड़ने का फैसला करती है और वास्तव में पहले तो ठीक है क्योंकि वह एक मार्शल कलाकार है, लेकिन Lacey अभी भी बहुत मजबूत है और वह उसे इमारत से फेंक कर मार देती है। कुछ ही देर बाद सूसी और चार्ली छत पर पहुंचते हैं और सूसी Lacey को जोर से गले लगाती है। पुलिस के पहुंचने से पहले वे क्षेत्र छोड़ देते हैं। अगले दिन Lacey और चार्ली लॉन्ड्रोमैट में एक दूसरे से मिलते हैं। वे दोनों अपने खून से सने कपड़े साफ कर रहे थे। चार्ली ने उसे बताया कि उसने आखिरकार अपनी बेटी से मिलने का फैसला किया है और उन्होंने अलविदा कह दिया। फिर वह अपने अपार्टमेंट में वापस जाता है और देखता है कि एक आदमी उसका सामान खंगाल रहा है। चार्ली तुरंत अपनी बंदूक निकालता है और उस आदमी के सिर पर गोली मार देता है, लेकिन गोली आदमी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती।
वह आदमी फिर चार्ली से कहता है कि सर्वनाश आ रहा है और उसे एक व्यक्ति को खोजने के लिए उसकी मदद की जरूरत है। इस बीच Lacey अभी भी लॉन्ड्रोमैट में है और छायादार आदमी की आकृति पूरी तरह से उसके सामने आती है। Lacey उससे पूछती है कि वह कौन है और उसका पीछा क्यों कर रहा है, लेकिन वह बात नहीं करता। फिर वह कहती है कि उसे एक बच्चे का जन्म याद है, लेकिन वह उसके चेहरे की कल्पना नहीं कर सकती। फिर वह अपने पिछले जीवन में जो कुछ भी किया उसके लिए माफी मांगती है और आकृति से पूछती है कि वह उसे कब अकेला छोड़ने जा रहा है। इसके बाद फिल्म में वह अपने अपार्टमेंट की ओर वापस जाती है और वह अपने घर पर उस कुत्ते को इंतजार करती हुई पाती है जिसे उसने टॉम से बचाया था। फिर जब वह कुत्ते को पालती है और उसे अपने अपार्टमेंट में ले जाती है तो फिल्म समाप्त हो जाती है।
दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। देखने के लिए शुक्रिया।